हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका टारगेट एसएससी 2020 में। आज हम बात करेंगे Indian Lakes के बारे में, यानी भारत की प्रमुख झीलों के बारे में, जो कि आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और कहीं ना कहीं इस टॉपिक से कोई ना कोई क्वेश्चन आपका जरूर आता है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, हंड्रेड परसेंट आपको जो है लेक्स जो है आपका जो टॉपिक है लेक्स वो आपका क्लियर हो जाएगा। तो ये ट्रिक्स के साथ भी हम यहाँ पे करेंगे थोड़ा, जिससे कि हमें लर्न करने में थोड़ा आसानी हो। तो हंड्रेड परसेंट वीडियो आपको अच्छी लगने वाली है अगर आप लास्ट तक देखते हो, अगर आपका टारगेट GK section में अच्छा स्कोर करने का है तो। बात करते हैं मैप के थ्रू, हम पहले यहाँ पे देखेंगे कौन सी लेक कहाँ पे है और कौन से स्टेट में कितनी लेक्स हमारी यहाँ पे है। तो सबसे पहले जो स्टेट हमारे जिनमें बहुत सारी हमारी लेकें हैं वो हमारी है जम्मू कश्मीर, ठीक है, स्टेट नहीं है फिलहाल ये आप करेंगे जम्मू कश्मीर, आप कह सकते हो कि यहाँ पे काफ़ी हमारे लेक्स हैं जो इम्पोर्टेंट है। इसके बाद उत्तराखंड हो गया, ठीक है, और तीसरे नंबर पे हमारा राजस्थान हो गया। तो ये तीन स्टेट है जहाँ पे काफ़ी सारी लेक्स हैं और जो काफ़ी एग्जाम में यहाँ पे आती है और इम्पोर्टेंट भी है। तो सबसे पहले हम जम्मू कश्मीर की बात करें तो जम्मू कश्मीर में कौन-कौन सी हमारी लेक हैं जो इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पे देखोगे आप वुलर हो गया, डल हो गया और मानसर हो गया, ठीक है। तो ये तीन लेक्स हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। डल झील आप बोलेंगे तो डल झील कहाँ पे है, यहाँ पे जम्मू कश्मीर में। वुलर झील बोलोगे तो कहाँ पे है, जम्मू कश्मीर में। और तीसरा हमारा मानसबल करके भी आता है या मानसर झील, वो भी हमारा जम्मू कश्मीर में। और एक और चीज़ जो जम्मू कश्मीर में हो गया, ये तीन लेक, और जम्मू कश्मीर में एक और है। अब आप ट्रिक से ये तीन तो आपको लर्न करने हैं, इसके अलावा आप ट्रिक से करोगे तो नाग करके आप बोलो कि नाग करके जितने भी हमारे झील्स हैं वो हमारे कहाँ पे हैं, जम्मू कश्मीर में। अब जैसे एग्जांपल है यहाँ पे देखते हैं जम्मू कश्मीर का, अगर हमें खाली देखना है तो जम्मू कश्मीर के यहाँ पे देखो आप इस चीज़ को, ठीक है, यहाँ पे आप देखोगे जम्मू कश्मीर का, ये देखिए शेषनाग कहाँ पे पड़ता है, जम्मू कश्मीर। अनंतनाग कहाँ पड़ता है, जम्मू कश्मीर, ठीक है। अब जम्मू कश्मीर में और देखो, इसके अलावा हमारा यहाँ पे देखिए नाग वाले दो हो गया, एक और नाग हमारा एक आज का नागिन झील करके आएगा खाली। अगर बोलेगा कि नागिन झील वो कहाँ पड़ता है तो ये भी हमारा जम्मू कश्मीर में। तो ट्रिक है कि नाग और नागिन वाले जो भी झील आते हैं वो हमारी जम्मू कश्मीर में आते हैं। इसके अलावा तीन जो आपको लर्न करने हैं वो मैंने बता दिया। एक हमारा कौन सा वुलर झील हो गया, दूसरा हमारा डल झील हो गया, तीसरा हमारा मानसबल झील, हिंदी में बोलो या मानसर झील आप कह सकते हो, ठीक है। तो ये हमारे जम्मू कश्मीर की इंपॉर्टेंट झील है। टोटल हमारी कितने हो गई, सात हो गई। डल झील, वुलर झील, मानसबल झील, बैरीनाग झील, देखिए इसमें भी नाग आ रहा, बैरीनाग झील, ठीक है, तो बैरीनाग झील हो गया। इसके अलावा मैंने बोला यहाँ पे अनंतनाग हो गया, ठीक है, शेषनाग हो गया, थोड़ा टाइम लो लेकिन टॉपिक को एकदम क्लियर करो, ठीक है, शेषनाग हो गया और उसके बाद हमारा नागिन झील हो गया। ये सभी हमारे जम्मू कश्मीर के हैं। तो जम्मू कश्मीर के जितने भी इंपॉर्टेंट झील थी वो मैंने बता दी। वीडियो को लास्ट तक देखना क्योंकि लास्ट में मैं इनसे किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं वो भी बताऊंगा, क्योंकि वो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है कि किस टाइप से झील से हमारे क्वेश्चन आते हैं। डायरेक्ट आपका एक तो ये आता है कि डल झील कहाँ पे है, कौन से स्टेट में है। दूसरा खारे पानी की सबसे बड़ी झील, मीठे पानी की सबसे बड़ी झील, ठीक है। एरिया वाइज जब आप बोलोगे कृत्रिम झील, मानव निर्मित झील, तो ऐसे टाइप के क्वेश्चन भी आते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है और कंफ्यूज करते हैं। तो ये भी आपको देखना है कि कौन सी झील खारे पानी की है, मीठे पानी की है, मानव निर्मित है, या फिर आप कह सकते हो कृत्रिम झील कौन सी है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। तो जम्मू कश्मीर के बाद हम बात करते हैं उत्तराखंड, ठीक है। उत्तराखंड की बात करें, उत्तराखंड में जिसमें कि आपके बहुत ही ईजी से आप लर्न कर लोगे कौन कौन सा आता है। लास्ट में जिनके हमारे ताल आता है लिखा हुआ, जैसे हमारा भीमताल, ठीक है, भीमताल हो गया, उसके बाद नैनीताल हो गया, ठीक है। जैसे ताल जितने भी हमारे आते हैं वो हमारे किस में आते हैं, उत्तराखंड में। एग्जाम्पल देखो यहाँ पे जो हमारे आ रखे हैं झीलें, जो इंपॉर्टेंट झीलें हैं वो यहाँ पे ये दिखेंगे आपको, ठीक है। तो यहाँ से आप आराम से उन्हें लर्न कर लोगे और बहुत ही आसान तरीके। जैसे मैंने बोला ताल, सात ताल बोलेगा तो कहाँ पे उत्तराखंड में, नैनीताल बोलेगा तो कहाँ पे उत्तराखंड में, राकस ताल बोलेगा तो कहाँ पे उत्तराखंड में, और माला ताल बोलेगा तो कहाँ पे उत्तराखंड में। तो जितने भी ताल वाले थे देखिए, तो ये ट्रिक है, जितने भी ताल वाले हैं वो हमारे उत्तराखंड में आएंगे। और एग्जाम्पल देखो यहाँ पे, यहाँ पे जैसे यहाँ पे देवताल हो गया उत्तराखंड में, नौकुचिया ताल हो गया उत्तराखंड में, खुरपा ताल हो गया हमारा उत्तराखंड में। तो ताल वाली जितने भी झीलें हमारी हैं वो कहाँ पे पड़ती हैं, उत्तराखंड में आती हैं। और नाग वाली जितने भी झीलें हैं वो हमारी पड़ती है जम्मू कश्मीर में। तो ये हमारे ट्रिक था जिससे आपको ये करना है। तो उत्तराखंड की इंपॉर्टेंट झील है और बहुत ही आसान तरीके लर्न कर लोगे कि उत्तराखंड में जो भी ताल वाली झीलें आएंगी वो हमारी उत्तराखंड के अंदर आएंगी। तीसरा स्टेट जहाँ पे काफ़ी झीलें हमारी हैं, इंपॉर्टेंट भी है, राजस्थान। तो राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में कौन-कौन सी हमारी झीलें आती हैं। एक तो यहाँ पे दिखेगा आपको सांबर, सांबर झील कहाँ पड़ता है, राजस्थान में। इसके अलावा राजस्थान की झीलें यहाँ से कर लेते हैं हम, कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट झीलें और कौन-कौन सी वहाँ पे आती है। तो यहाँ देखोगे राजसमंद, तो इसे तो आप कर दोगे राज से स्टार्ट, राज से स्टार्ट हो रहा है तो राजसमंद यानी राजस्थान से हो जाएगा। पिछोला झील आपको लर्न करना है राजस्थान। सांबर झील राजस्थान, नाम से ही पता चल रहा है इस टाइप का, ठीक है, सांबर झील राजस्थान। तो तीन झीलें हमारी राजस्थान की ये हो गई। इसके अलावा देखो कौन सी और झीलें हैं जो राजस्थान की हैं। लुनकरणसर झील ये हमारी कहाँ पड़ती है, राजस्थान। जयसमंद झील ये कहाँ पड़ती है, राजस्थान। आप जयसमंद को जयपुर से कनेक्ट कर सकते हो, तो इस टाइप से आप लर्न कर सकते हो उसे। फतेह सागर झील हमारी कहाँ पड़ती है, राजस्थान, ठीक है। तो ये हमारी राजस्थान की कुछ इंपॉर्टेंट झीलें थी और काफ़ी सारी हमारी यहाँ पे आ गई। तो राजस्थान में हमने यहाँ पे कौन कौन से झीलें हैं वो पढ़ी। सांबर झील हो गया, ठीक है। सांबर झील के बाद हमने बोला एक पिछोला झील जो पड़ता है राजस्थान में, रिवीजन भी करते हुए चलना। पिछोला झील जो राजस्थान में पड़ता है। उसके बाद राजसमंद को मैंने बोला कि राज से आप इसे लर्न कर सकते हो, राज से स्टार्ट हो रहा है तो राजस्थान में पड़ता है। इसके अलावा फतेह सागर, फतेह सागर आप करोगे तो ये भी हमारा राजस्थान में। उसके बाद हमारा बोलोगे जयसमंद, इसे हम जयपुर से कनेक्ट कर लेना तो राजस्थान में। उसके बाद हमारा लुनकरणसर, ये हमारा कहाँ पड़ता है? राजस्थान में। तो तीनों स्टेट के हमने कर दिया। जम्मू कश्मीर एक स्टेट नहीं है, तब भी हमें जम्मू कश्मीर में कौन कौन सी हमारी झीलें आती हैं तो वो चीज़ हम यहाँ पे करेंगे, ठीक है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पे जम्मू कश्मीर देता है तो वहाँ पे फिर वो टिक लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर की हमने कर दिया, उत्तराखंड की हमने कर दिया, राजस्थान की हमने कर दी, जो इंपॉर्टेंट झील थी और जो काफ़ी बार एग्जाम में आते हैं। तो सभी झीलें हम कर चुके हैं। आ, ताल वाली जितने भी होंगे उत्तराखंड में आएंगी, नाग वाली जितनी भी होंगी वो हमारी जम्मू कश्मीर में आएंगी, और जो राजस्थान वाली थी जो आपको इम्पोर्टेंट मैंने बता दिया, जो लर्न करने वाली चीज़ें थी। अब इसके बाद देखिए मैप में नीचे वाले एरिया में, साउथ एरिया में कौन-कौन सी हमारी झीलें आती हैं। लोनार झील, लोनार झील हमारी कहाँ पड़ती है? महाराष्ट्र, इंपॉर्टेंट झील है लोनार झील, महाराष्ट्र। इंपॉर्टेंट क्यों, वो चीज़ अभी बताएंगे कि क्यों इंपॉर्टेंट है। उसके बाद यहाँ पे देखोगे आप चिल्का झील, चिल्का झील कहाँ पड़ता है? उड़ीसा में। चिल्का झील कहाँ पड़ता है? उड़ीसा, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आता है क्यों इंपॉर्टेंट है वो चीज़ अभी बताएंगे। कोलेरू झील, कोलेरू झील कहाँ पड़ता है? आंध्र प्रदेश में, ठीक है, आंध्र प्रदेश में हमारा पड़ता है कोलेरू झील। उसके बाद यहाँ देखोगे आप पुलिकट, पुलिकट झील इंपॉर्टेंट है। तो पुलिकट झील दो स्टेट के अंदर आता है, एक हमारा तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के बीच, और कितना परसेंट तमिलनाडु में है और कितना परसेंट आंध्र प्रदेश में है, तो ये चीज़ भी अभी हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल हमें देखना है कि कौन से झील जो है कौन से स्टेट में हमारी आती है। उसके बाद इंपॉर्टेंट यहाँ पे तीन झीलें हैं, कौन कौन सी, जो कि हमारी केरला में आती है। वेमनाथ यहाँ पे दिख रहा होगा, अष्टमुदी दिख रहा होगा, ठीक है। तीसरा झील हो याद कर लेना पेरियार, पेरियार झील भी हमारे कहाँ पड़ता है? केरला में। तो ये थोड़ा इस चीज़ को नोट करते हुए जानना कौन सी झील कौन से स्टेट में है, और स्टेट को अगर मैप के थ्रू आप इन्हें करते हो तो आसानी से लर्न हो जाएंगे। बाकी आ, लर्न करने वाली ज़्यादा इन झीलें नहीं हैं, जब आप इन्हें करोगे मैप के थ्रू तो वो और भी आसान ईजी आपको लगेगा लर्न करना। तो इंपॉर्टेंट झील मैंने बता दी यहाँ पे जो जो थी साउथ एरिया में। लोनार महाराष्ट्र में पड़ता है, कोलोरी आंध्र प्रदेश में पड़ता है, चिलिका हमारा उड़ीसा में पड़ता है, पुलिकट हमने बता दिया, पुलिकट हमारा कहाँ पड़ता है? पुलिकट झील की बात करें तो ये हमारा पड़ता है तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के बीच में। थोड़ा इसमें कन्फ्यूजन रह जाती है कि तमिलनाडु या आंध्र प्रदेश, बट कितना परसेंट तमिलनाडु में कितना आंध्र प्रदेश में। उसके बाद यहाँ पे देखिए केरल में तीन झीलें हमें पड़ती है, वेमनाथ, अष्टमुदी और पेरियार झील, ठीक है। थोड़ा टाइम ले लो, थोड़ा टाइम यहाँ पे लग रहा है क्योंकि टॉपिक को अगर हम यहीं क्लियर करते हैं तो वो आसान रहेगा, ठीक है। वो हमारे लिए अच्छा रहेगा कि हम झील वाला टॉपिक जो है यहीं पे आज क्लियर कर दें, क्योंकि इतना टाइम अगर आप ले रहे हो तो झील जो टॉपिक है झीलों वाला वो यहीं पे आप क्लियर कर दो। अब इंपॉर्टेंट बात जो मैंने बताया था कि किस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। तो झीलों से कौन से क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा जो झीलों से आता है वो ये है, भारत की सबसे बड़ी तटीय झील, ठीक है, भारत की सबसे बड़ी तटीय झील बोलेगा तो कौन सी है तटीय झील सबसे बड़ी, तो वो आती है चिल्का झील। क्वेश्चन को नोट करते हुए चलना, भारत की सबसे बड़ी तटीय झील चिल्का झील कहाँ पड़ती है? उड़ीसा में। और ये कैसी है, मीठे पानी की या खारे पानी की? तो खारे पानी की ये झील है चिल्का झील, ठीक है। बाकी इसमें जो है वर्षा ऋतु में पानी कहाँ से आता है, या इस नदी में दो नदियों से आता है, एक दाया और भार्गवी नदी में वर्षा ऋतु में इसमें से इन इसमें क्या होता है, झील में पानी आता है, ठीक है। तो इस झील की लंबाई इतना कुछ इंपॉर्टेंट है। भारत में जो सबसे बड़ी तटीय झील है वो हमारी चिल्का झील जो कि उड़ीसा में, कैसी है ये, खारे पानी की झील है। क्वेश्चन नंबर वन हमारे क्लियर है। सेकंड, भारत में सबसे अधिक, एक तो था सबसे अधिक जो है खारे पानी की झील, सबसे अधिक खारे पानी की झील जो है भारत में वो कौन सी है, तो पूछेगा तो वो हमारी है सांबर झील, और जो कहाँ की है, राजस्थान की है, ठीक है। इसका एरिया बोलेगा तो 230 वर्ग किलोमीटर इसका एरिया है सांबर झील का, राजस्थान में सबसे अधिक खारे पानी की झील। क्वेश्चन नंबर टू, सबसे अधिक खारे पानी की झील भारत में कौन सी है? सांबर झील, जो कहाँ पड़ता है? हमारा राजस्थान में। क्वेश्चन नंबर थर्ड, सबसे बड़ी, ठीक है, सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? सबसे बड़ी मीठे पानी की झील पूछेगा तो कौन सी है, तो वो है हमारी मीठे पानी की झील, वो है हमारी वुलर झील, जो कि हमारी कहाँ पड़ती है, जम्मू कश्मीर में। एरिया बोलेगा तो 160 वर्ग किलोमीटर इसका एरिया है, ठीक है। और इसी पे एक और क्वेश्चन आता है कि तुलबुल परियोजना, तुलबुल परियोजना कौन सी झील पर स्थित है, तो वो हमारी है वुलर झील में। बोलेगा तुलबुल परियोजना कौन से स्टेट में या कहाँ पे है स्थित है, तो जम्मू कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, नोट करने वाली, नोट करते हुए चलना। सबसे बड़ी कृत्रिम झील, ठीक है, सबसे बड़ी कृत्रिम झील या बोलेगा सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है, तो वो हमारी है गोविंद सागर झील। और गोविंद सागर झील हमारी कहाँ पड़ती है, पंजाब में। और पंजाब के कौन से ज़िले में पूछेगा तो पंजाब के रोपड़ ज़िले में ये स्थित है। और कौन सी नदी, ठीक है, और ये मैं रोपड़ ज़िले में भी कहाँ पे जो सतलज नदी है वहाँ पे भाखड़ा नांगल बांध है, उससे ये निर्मित हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको नोट करना है। तो भाखड़ा नांगल बांध कौन सी नदी पे है, सतलज नदी पे, कहाँ पे है, पंजाब में। और बोलेगा गोविंद सागर झील जो कि सबसे बड़ी कृत्रिम झील है भारत की, वो है पंजाब में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन नेक्स्ट ये है कि हमारे जो सांबर है, और एक डीडवाना छूट गया, डीडवाना, डीडवाना जो हमारा पड़ता है, डीडवाना ये कहाँ पड़ता है? तो डीडवाना पड़ता है हमारा राजस्थान में, डीडवाना पड़ता है राजस्थान में, ठीक है। तो डीडवाना कहाँ पे है? राजस्थान में। अगली, सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है? सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील, भारत में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील, तो वो हमारी है चोलामू झील। चोलामू झील है जो कि हमारी पड़ती है कहाँ पे? सिक्किम में पड़ता है, ठीक है। चोलामू झील जो कि हमारा सिक्किम में पड़ता है और तीस्ता नदी जो है उसका उद्गम भी इसी से, यहीं से होता है, ठीक है। तो भारत की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील, नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है चोलामू झील जो कि हमारी कहाँ पड़ता है? सिक्किम में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, ज्वालामुखी, ज्वालामुखी उद्गार से निर्मित झील जो बनी झील है वो कौन सी है? ज्वालामुखी उद्गार से बनी झील कौन सी है? और वो हमारी झील है लोनार झील। लोनार झील हमारी कहाँ पड़ती है? महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र के कौन से ज़िले में? बुल्ढाना, बुल्ढाना एक ज़िला है, वहाँ पर ये स्थित है। और कैसे बनी है? ज्वालामुखी उद्गार से बनी हुई है, ठीक है। तो इसलिए ये हमारा इम्पोर्टेंट है लोनार झील। अगला क्वेश्चन ये आता है कि जो राणा प्रताप सागर है, राणा प्रताप सागर तो आपको पता ही है महाराणा प्रताप कहाँ से बिलोंग करते हैं, महाराणा प्रताप सागर और जवाहर सागर, ठीक है, जवाहर सागर दोनों ही हमारे कहाँ पड़ते हैं? राजस्थान में। तो बोलेगा कैसी झील है, तो ये हमारी जो है कैसे, सॉरी कौन सी नदी पर स्थित है, तो ये चंबल नदी पर स्थित है। राणा प्रताप सागर और जवाहर सागर झीलें जो है कौन सी नदी पर स्थित है, तो चंबल नदी पर स्थित है। अगला है नागार्जुन सागर, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नागार्जुन सागर जो है एक तो ये पड़ता हमारा तेलंगाना में, और जो ठीक है क्वेश्चन ये आता है कि कौन सी नदी पे है, तो क्वेश्चन हमारा ये है कि नागार्जुन सागर जो बांध वो कौन सी नदी पे है, वो हमारा है कृष्णा नदी पे। नागार्जुन सागर है कृष्णा नदी पर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है निज़ाम सागर, निज़ाम सागर कौन सी नदी पे है, तो वो हमारी पड़ती है मंजरा नदी पर, और ये तेलंगाना में स्थित है, ठीक है, तेलंगाना में। अगला क्वेश्चन है कि तुंगभद्रा, तुंगभद्रा हमारी कौन से नदी पे है, तो ये तो हमारा तुंगभद्रा नदी पे है। क्वेश्चन है कि कहाँ पर स्थित है, तो ये हमारा स्थित है कर्नाटक में। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, वन लाइनर क्वेश्चन बनते हैं और ऑब्जेक्टिव में सभी आए हुए क्वेश्चन है, वही मैं बता रहा हूँ। अगला क्वेश्चन हमारा है लोकटक झील पे, कि लोकटक झील तो सबसे पहले स्टेट पूछेगा, तो लोकटक झील हमारा कहाँ पड़ता है, मणिपुर में पड़ता है। क्वेश्चन हमारा ये है कि मणिपुर में, ठीक है, वह झील कौन सा है जिस पर जो है तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क हमारा स्थित है।
तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क जिसका नाम है कैमुल लामजाओ, क्या ना, कैमुल लामजाओ इसका नाम है। तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क कौन सी झील पर स्थित है? लोकटक झील पर स्थित है, जो कि कहाँ पर स्थित है? मणिपुर में स्थित है। तो तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क उसका नाम है कैबुल लामजाओ, कौन सी झील पर स्थित है? लोकटक झील पर स्थित है। और लोकटक झील जो है मीठे पानी की एक झील है। अगला है हुसैन सागर। हुसैन सागर झील हमने बताया था, हुसैन सागर झील पड़ता है ये कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश में और किस किस के बीच है? तो ये हमारा है हैदराबाद और सिकंदराबाद के बीच में, हैदराबाद और सिकंदराबाद के बीच में स्थित है हुसैन सागर बांध और झील। और पूछेगा कौन से स्टेट में, तो आंध्र प्रदेश में स्थित है। अगली है भारत की दूसरी सबसे बड़ी, दूसरी सबसे बड़ी लैगून झील, भारत की दूसरी सबसे बड़ी लैगून झील, मैं बोल भी रहा हूँ उस चीज़ को नोट करता हूँ क्योंकि यहाँ पे लिखा नहीं जा रहा। दूसरी बड़ी लैगून झील वो है पुलिकट झील, पुलिकट झील है। तो पुलिकट झील हमारा कहाँ पड़ता है, ये हमारा क्वेश्चन था। ये हमारा तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश, मैंने बोला था दो स्टेट में, और कौन सी स्टेट में कितना इसका परसेंटेज है। तो बात करते हैं आंध्र प्रदेश में। तो आंध्र प्रदेश में पुलिकट झील का है 84% और तमिलनाडु में बात करें तो तमिलनाडु में ये है 60%। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट था कि आंध्र प्रदेश में कितना इसका हिस्सा है और तमिलनाडु में कितना इसका हिस्सा है। तो पुलिकट झील कहाँ पड़ता है हमारा? तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इसका ये है कि बेरियर टापू एक है, कौन सा टापू? बेरियर, बेरियर टापू जो है वो कौन से झील पर स्थित है? तो वो हमारा पड़ता है पुलिकट झील पर ही हमारा बेरियर टापू स्थित है। और जिसका नाम क्या है? बेरियर टापू, जिसे आप क्या कहते हैं? श्री हरिकोटा, श्री हरिकोटा, श्री हरिकोटा। और श्री हरिकोटा आपको पता है, श्री हरिकोटा एक द्वीप भी है जिस पर जो है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र यानी उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र वहाँ पे स्थित है। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है पुलिकट झील। पुलिकट झील पे ही क्वेश्चन है कि पुलिकट झील को जो जल है उसका मुख्य स्रोत क्या है? पुलिकट झील के जल का मुख्य स्रोत क्या है? तो इसका मुख्य स्रोत तीन नदियाँ हैं। एक तो हो गई अरानी नदी जहाँ से इसे पानी मिलता है, कालंजी नदी जहाँ से इसे पानी मिलता है, और नेक्स्ट हमारा है स्वर्णमुखी। ठीक है, तो पुली बोलेगा चार क्वेश्चन ऑप्शन आएगा तो चार ऑप्शन में से तीन ये दिएगा, बोलेगा इनमें से किस कौन सी नदी ऐसी नहीं है जिससे पुलिकट झील को पानी नहीं मिलता, तो वो चीज़ आएगा। तो पुलिकट झील को ज, के जल का जो स्रोत है वो तीन नदियाँ हैं, अरानी होगी, काल, कालंजी हो गई और तीसरा हमारा हो गई स्वर्णमुखी नदियाँ। नेक्स्ट हमारा है पुलिकट झील जो है, पुलिकट झील काफ़ी क्वेश्चन इस चीज़ से आए हुए हैं। पुलिकट झील ठीक है, जो कि हमारा आंध्र प्रदेश, पुलिकट झील के जो कि आंध्र प्रदेश के एक तो हो गया नालोर जिला, ठीक है, नालोर जिला और तमिलनाडु के तिरुवल्लुर, तिरुवरूर जिला वाले हिस्से में, यानी क्वेश्चन है कि पुलिकट झील के आंध्र प्रदेश यानी नालोर जिला वाले हिस्से में क्या हुआ था 1976 में, और तमिलनाडु के तिरुवल्लूर वाले हिस्से में 1980 में क्या हुआ था, एक पक्षी अभ्यारण्य जो है स्थापित किया गया था। तो ये हमारी कुछ झीलें थी जिससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी बनते हैं वो मैंने बता दिया। तो दोबारा आप देखोगे वीडियो को तो वहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी होता है उस चीज़ को नोट करना, वीडियो को सीरियसली, सभी वीडियो को सीरियस होकर देखना, क्योंकि हर एक वीडियो इंपॉर्टेंट होती है और हर एक वीडियो में इतने सारे हमारे क्वेश्चन होते हैं जो कि हम क्या करते हैं इग्नोर कर देते हैं, और एग्जाम टाइम पे अगर वो आते हैं तो फिर वहाँ पे वो चीज़ होते नहीं है। तो हर एक वीडियो इंपॉर्टेंट है, झीलों से जितने क्वेश्चन बनते हैं वो चीज़ मैं यहाँ पे बता चुका हूँ इस वीडियो में। जिसने भी वीडियो पूरे देखोगे उसके लिए हंड्रेड परसेंट उसका जो, उसके लिए ये वीडियो जो है यूज़फुल होगी और उसका जो है झीलों से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन जो है नहीं रह छूटेगा, ठीक है। अगर एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन हमारा लेक से रिलेटेड आता है तो कोई भी क्वेश्चन उसका नहीं छूटेगा। ऑल द बेस्ट आप सभी को। बाकी मैं कोशिश करूँगा ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाने की, और नेक्स्ट टाइम जो है आपकी नेक्स्ट वीडियो जो आएगी इंग्लिश के ऊपर आएगी, तो इंग्लिश की भी अब कंटिन्यू जो है क्लूज टेस्ट कॉम्प्रिहेंशन पे ज़्यादा फोकस करना है, तो उसकी जो है ज़्यादा वीडियो अब मैं लाने की कोशिश करूँगा क्लूज टेस्ट और कॉम्प्रिहेंशन, जो कि हमारा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारा टॉपिक है माना जाता है। और ये टोटल हमारा कितने मार्क्स का आता है, थर्टी फाइव मार्क्स का। तो ऑल द बेस्ट, धन्यवाद और सपोर्ट करते रहिए आप। हर एक वीडियो को, वीडियो इंपॉर्टेंट है और हर एक वीडियो को जरूर देखिए।